जुस्तो वेलकम टू our channel टाइम टू स्टडीलाइन जिनोंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो सब्सक्राइब कर ले भारत के महान करांतिकारियों के बारे में यह हमारा पांचवापाट है इस वीडियो में हम एक महान करांती कारी की बात करेंगे जिस महान करांती कारी को वह ओदा नहीं मिल पाया जिसके वह हकदार थे क्योंकि वह एक नीची जाती के व्यक्ति थे जैसा कि हम सभी जानते 1857 की महा करांती में सबसे पहले सईद होने वाले मान क्रांतिकारियों में मंगल पांडे जी का नाम आता है परन्तु मंगल पांडे जी के पहले भी एक क्रांतिकारी को फासी दी गई थी जिनका नाम मातादिन भंगी था जिसे हम मातादिन वालमिकी भी कहते है मातादिन वालमीकी का नाम इतियास के पन्नों में दर्ज नहीं किया गया है क्योंकि वह एक नीची जाती के थे अगर वह नहीं होते तो मंगल पांडे 1877 के सतंतरता संग्राम के महानायक नहीं बन पाते वह अगर शोला थे तो मातादिन भंगी उस सोले में आग पेदा करने वाले परतम चिंगारी थे इतियास कारों ने उनके साथ बहुत अन्याई किया है और भारत ने भी परतम शतंतरता संग्राम के सुत्रदार के इतियास को भुला दिया है मातादिन के पुरवज मेरट के रहने वाले थे मगर वे नोकरी के सिलसले में अंग्रेजों की ततकालिन राजदानी कोलकत्ता में बस गए थे वहां मातादिन बेरकपूर कार्टूस फेक्टरी में सफाई कर्मी थे अंग्रेज फोज के संपर्क में रहने से मातादिन भंगी को वहां की सारी गतिविदियों की जानकरी रहती थी बेरकपूर छाउनी कोलकत्ता से मातर सोला किलोमेटर की दूरी पर थी बेरकपूर छाउनी के अंदर ही मंगल पांडे जी काम किया करते थे फेक्टरी में कार्थूस बनाने वाले मजदूर मुसर जाती के थे एक दिन वहाँ एक मुसर मजदूर छाउनी में आया जिसका नाम मातादिन भंगी था मातादिन भंगी को प्यास लगी तब उन्होंने मंगल पांडे नाम के एक सेनिक से पानी मांगा मंगल पांडे जी ने अपनी उची जाती होने के कारण उसे पानी पिलाने से इंकार कर दिया और उन्हें कहा कि मैं तुम्हें पानी नहीं पिलाओंगा तुम्हें पानी पिलाने से मेरा धर्म बरश्ट होगा तब माता दिन भंगी बोकला गए और उन्होंने मंगल पांडी जी को कहा तुम्हारा यह केसा धर्मे जो एक प्यासे को पानी पिलाने की इजादत नहीं देता है और गाई जिसे तुम लोग मांते हो और जिस कार्तुष का तुम लोग उपयोग करते हो उसके अंदर गाई और सुवर के चमडे का उपयोग किया जाता है तब तुमारा धर्म भरष्ट नहीं होता है मंगल पांडे यह सब सुनकर चंकित रह गये उन्होंने माता दिन को पानी पिलाया और इन सभी बातचीत के बारे में बेरकपुर के सभी सेनिकों को बताया इस सच को जानकर सभी हिंद में विद्रो भरक गया माता दिन भंगी भी कर्तविया निबाने में पीछे नहीं रहे उन्होंने अंग्रेजों के रखे हत्यारों गोला बारुद और रसा धिकानों का पता विद्रोई सिपाईयों को बता दिया और 1857 की क्रांती में बड़े सहयोगी बन गये बाद में अं चीट तैयार की जिसके अंदर सबसे उपर माता दिन भंगी का नाम था माता दिन भंगी के नाम पर मुकद्मा चलाया गया सभी गिरफतार करांतीकारियों को कोर्ट मार्शल के जरिये फासी की सजा दी गई माता दिन भंगी भी मात्रू भूमी के लिए 8 अप्रेल 1877 को माता दिन भंगी 1857 की क्रांती के जनक थे उनकी सहाधत को इतियास के पन्नों में कहीं दबा दिया गया है अब उनकी वीर गाता को हमें नई पीड़े तक पहुचाना यह हमारा करतव्य है इसी परकार भारत के मान क्रांती कारियों और भारत के बारे में जानकारी प्राप्त कर के लिए हमारे चैनल को लाइप कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिए